नमो नमः। सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादिहेतवे तापत्रय विनाशाय श्री कृष्णाय वयम नुमः। आज एक कमेंट है, उसके बारे में हम लोग चर्चा करते हैं और आप लोगों को बहुत आनंद आ जाएगा। गुरुजी, आपको सुनकर बहुत ही आनंद आता है। आपको प्यार भरा नमस्कार। एक मित्र ने ऐसे ही अंदर से जो भी ऐसे चित्त में से जो वृत्ति उठी तो उन्होंने लिख दिया है। अच्छी बात लिखी है कि गुरुजी आपको सुनकर बहुत ही आनंद आता है। तो आपको जब आप ये सुनेंगे, जब ये टाइटल आप पढ़ेंगे, जब मैं टाइटल रखूँगा कि आपको सुनकर बहुत आनंद आता है, तो आपको लगेगा इस वीडियो में सुनने जैसे क्या है। तो मैं आपसे बताता हूँ कि ये जो बात है तो उसमें मैं थोड़ा आनंद जो है ना उसके बारे में थोड़ा विश्लेषण करने वाला हूँ। तो और आनंद हमेशा आए ऐसी मैं कोई उसमें से चाबी बताने वाला हूँ। चलो तो आप वीडियो देखते देखते ही हो ऐसा समझ लो। तो गुरुजी आपको सुनकर बहुत ही आनंद आता है। तो देखो आपका कितना शरीर है, एक है अन्नमय कोश, फिर दूसरा है प्राणमय कोश, फिर तीसरा है मनोमय कोश, फिर विज्ञानमय कोश और आनंदमय कोश है। तो आनंद जो है तो वहां से आता है। अन्नमय कोश है वहां आनंद नहीं है ऐसा, प्राणमय में आनंद नहीं, मनोमय में नहीं। आपके और ऐसी टेक्निकल बात करूं, टेक्निकल स्पीकिंग ऐसा, तो आपका जो स्वरूप है वहां से आनंद आता है। तो जैसे ही कोई व्यक्ति कुछ खाद्य पदार्थ खाता है, जैसे ये समझ लो अभी जो बच्चे लोग हैं उसको पिज़्ज़ा बर्गर में आनंद आता है, तो वही बात करेंगे। जैसे समझ लो आप बोलेंगे नहीं गुरुजी हम लोग जैसे ये यूट्यूब में स्टैटिस्टिक आता है कि जैसे अभी ये चैनल है तो कौन लोग वीडियो सुन रहे हैं, तो ये जो वीडियो है ना तो ज़्यादा से पंद्रह लोग, पंद्रह की आयु से लेके ऐसे फिफ्टी फाइव तक के लोग ज़्यादा देखते हैं। ऐसे सब लोग देखते हैं, बच्चे भी देखते हैं, मन ज़्यादा कर। तो ये जो पैंतीस उम्र वाले हैं ना वो सोचेंगे गुरुजी हमको गुलाब जामुन या कोई मिठाई से आनंद आता है, चलो उसमें ही आनंद आने दो ऐसा। मैंने जब आपको तो आनंद की अनुभूति होती है खाद्य पदार्थ से, तो वो जो है तो ऐसा नहीं है कि उससे आनंद होता है, नहीं तो सबको आनंद आना चाहिए और हर घड़ी आना चाहिए। तो जैसे ही आप कोई चीज़ हाथ में लेते हो तो उसी टाइम आपका जो चित्त है ना अपने स्वरूप में जाता है और स्वरूप में आनंद है, तो आपको लगता है कि मुझे उस चीज़ से उसको टेक्निकल भाषा में भ्रमणा बोलते हैं, भ्रमणा, ऐसा समझ लो, भ्रम हुआ आपको आनंद का। तो ये जो चीज आपका जो स्वरूप का जो आनंद है वही आनंद आपको आता है। तो पहले हम देखते हैं कि जो पांच विषय है, शब्द, आप जब सुनने से कोई कविता सुनता है, कभी कोई गीत, पुराने गीत में लोग बोलते हैं हम लोग पुराने गीत में बहुत आनंद आता है। अभी नए जो पीढ़ी रहते हैं उसको नए नए गीत में ऐसा है तैसा है, उनके आनंद आता है, समझ लो। तो हम आगे चलते हैं ऐसा। फिर शब्द, स्पर्श, स्पर्श का मतलब है कि ऐसे लोग बोलते हैं कि गुरुजी ऐसे समझ लो कि मैं जब मेरी माँ को मिलने के लिए जाता हूँ तो मेरी माँ मेरे सिर पर हाथ रखती, मुझे बहुत अच्छा लगता है, ऐसा समझ लो। तो वो स्पर्श का सुख हो गया, शब्द स्पर्श। फिर रूप का, तो बोलते हैं कि किसी को क्या होता है मालूम है, कोई पिक्चर देखो, एक पिक्चर लोगों ने बहुत बार देखा होगा, बोलते हैं दस बार देखा, पांच बार देखा, दो बार देखा, ऐसा देखते हैं ना। तो वो कोई बोलते हैं कि मैं हिमालय में जाता हूँ, ऐसा अच्छी अच्छी चीज को देखता हूँ, ऐसा समझ लो, और प्रकृति को देख के मुझे आनंद आता है, ऐसा समझ लो। तो जब वो प्रकृति को देखता है ना तो वो अपने भीतर चला जाता है, तो वो भीतर का आनंद है वो देखता है, मगर उसको ओ ऐसा होता है कि जैसे imposition of that joy in that material thing, ऐसा समझ लो। फिर हम आगे चलते हैं, ऐसा समझ लो, शब्द स्पर्श रूप रस, कुछ खाने की बात जो अभी मैंने बताई, और शब्द और स्मेल। कोई बोलता है कि जैसे मुझे वो रात रानी आता है ना, रात को एक फूल खिलता है, इसलिए हम लोग उसको रात रानी बोलते हैं। तो कभी गार्डन में जाते हैं, अच्छी अच्छी मधुर सुगंध आती है ऐसा, तो उसमें आनंद आता है। तो ये जो है शब्द, स्पर्श, रूप, रस और गंध है। तो सुनो, ये जब आपका ये जो है तो कभी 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 कभार वो चीज आपको प्रकट होती है, फिर आप चित्त में जाते हैं, जैसे अपने स्वरूप में जाते हैं, आपका स्वरूप आनंद स्वरूप है, फिर आपको आनंद की अनुभूति है। तो चलो, एक मित्र ने पूछा है कि वो मैं पूछा नहीं है, वो बताया है ऐसे, मुझे बहुत आनंद आया। तो मैंने बोला लोगों को और कुछ उसके बारे में बताऊं तो आनंद आता है, ये सुनकर आनंद आता है। तो अभी आपको क्या करना है कि देखो, ऐसा एक प्रोग्राम करना है कि मैं हर वक्त आनंद में रहता हूँ। देखो, आपको मेरा तो सिस्टम लोगों को मालूम पड़ गया, शब्द, एक शब्द को चुनिए, ओम नमः ओम नमः शिवाय, फिर विचार है, तो उसी समय में प्रोग्रामिंग कर डालो भाई। क्या प्रोग्रामिंग कर डालो कि मैं हर हाल में खुश रहता हूँ, और रिपीटेशन करो, रिपीटेशन करो, रिपीटेशन करो। फिर आप देखना कि वो आपको, जैसे एक मैंने वीडियो बनाया था, उन्होंने एक मित्र ने पूछा था कि गुरुजी आप बताइए, शास्त्रों का सहारा लिए बिना बताइए। तो मैंने एक उदाहरण दिया था कि जैसे आपसे मैं बताता हूँ कि जैसे दही जो होता है, वो मलाई वाला अंदर ऐसे समझ लो, उसको आप मथते हैं ऐसा समझ लो, तो उसमें से मक्खन अलग होता है ना, ऐसा समझ लो, बटर अलग हो जाता है जैसे समझ लो, फिर बाद में मिक्स नहीं होता है। तो आप जैसे चिंतन करेंगे, वो क्या चिंतन करेंगे, चिंतन मनन करेंगे ऐसा, और निदिध्यासन होता है कि मेरा स्वरूप आनंद स्वरूप है, सच्चिदानंद, जो मैं पहले ही श्लोक में बोलता हूँ, ये मैं ऐसे ही बोलता हूँ, आपका स्वरूप है। मेरा यही मकसद है वीडियो बनाने का कि आपका जो स्वरूप है आनंद स्वरूप, वो प्रकट हो जाए। मैं आपको ज्ञान देने की बात कम करता हूँ, सुनो ऐसा, मैं तो यही समझता हूँ कि आपके भीतर जो छुपा हुआ है, तिल में जैसे तेल है, चकमक में जो आग, तेरा हरि तुझ में है, जान सके तो जान। ओम नमः।